नमस्कार दोस्तों, आप यहाँ सामने अपने रेलवे का एक नोटिस देख रहे होंगे। जी हाँ, ये नोटिस अभी नया नहीं है, ये नोटिस वही पुराना नोटिस है जो पाँच बारह दो हज़ार इक्कीस को जारी किया गया था। इसके बाद रेलवे ने रिजल्ट के रिगार्डिंग और सी बी टी टू के रिगार्डिंग अभी तक कोई भी नोटिस जारी नहीं किया है। लेकिन मैंने बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स वालों को कहते हुए सुना कि हो सकता है कि सी बी टी टू एग्ज़ाम जो हो पोस्टपोन्ड हो जाए, ग्रुप डी का exam postponed हो जाए, रिजल्ट आने में देरी हो, रिजल्ट पहले ही आ जाए। देखिए दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। यदि ऐसा कुछ भी होता तो रेलवे नोटिस निकाल करके आपको ज़रूर बताता, क्योंकि आप देखते हुए आ रहे होंगे कि रेलवे जो भी कुछ चेंजेस कर रहा है तो उसके लिए एक नोटिस ज़रूर जारी कर रहा है। तो आज हो गया आपका चौदह तारीख और अभी तक कोई नोटिस जारी नहीं किया गया है। इसका मतलब है कि कल जो डेट रेलवे ने दिया है पंद्रह जनवरी 2022 का, उस डेट पे वो N T P C C B T one का result जारी करेगा और इसमें लगभग आठ लाख बच्चे जो होंगे वो पास होने वाले हैं। देखिए, मैं आपको बता दूं, कई लोगों को ये कन्फ्यूजन हो रहा है कि अभी रेलवे ने दस परसेंट का कोटा जो है वो दिया है एक्स सर्विसमैन को, तो दस परसेंट वैकेंसी क्या जनरल जो बच्चे थे उनमें से काटा गया है या जी ऐसा कुछ नहीं किया गया है। वैकेंसी उनके लिए अलग से जनरेट की गई है और वो उनको दिया गया है। आपके सीटों में से कोई सीटों की कटौती नहीं हुई है। तो आपको ये समझ जाना चाहिए कि आपके सीटों में से किसी प्रकार की कटौती नहीं हुई है। और स्पेशल मैं धन्यवाद देना चाहूँगा एवरीडे न्यूज़ वाले एक भैया हैं उनका, वो हर समय कोई भी एक नोटिस रेलवे का आता है तो उसको आपको अपडेट कराते रहते हैं। तो आप लोग जाकर उनका चैनल जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि आपको उन, उनके चैनल पे पल पल की अपडेट मिलती रहेगी। मैं आपको बस ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि ये पूरी तरह से आश्वस्त करूँ कि आपका रिजल्ट जो है वो पंद्रह को ही आएगा, उसके पहले नहीं आएगा, और ना ही सी बी टी टू के postpone होने की कोई भी सूचना अभी तक आई है। इस भ्रम में न रहिएगा और आप लोग मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका रिजल्ट जैसे ही आएगा सी बी टी वन का और सी बी टी टू का रिजल्ट आप डेट आपको जारी कर दिया गया है कि चौदह से लेकर अठारह के बीच में होगा और उसी बीच में आपका एग्जाम होगा। अब बात ये फंसता है ये क्या जो सी बी टी टू होगा आपका, क्या अलग-अलग कट ऑफ निकलेगा हर मतलब लेवल के लिए या फिर एक ही कट ऑफ से होगा? तो ये बात आप ध्यान रखिए कि जो पाँच या छः लेवल के एग्ज़ाम होने हैं उन सबके लिए अलग-अलग कट ऑफ रहेगा। यदि आप चार लेवल के एग्ज़ाम को पास करते हैं, मतलब उतना कट ऑफ आप पार करते हैं, तो आपको चार एग्ज़ाम देने होंगे। यदि आप पाँच लेवल तक का पार करते हैं कट ऑफ, तो आपको पाँच एग्ज़ाम देने पड़ेंगे। ये भ्रम में मन न रहिएगा कि आप एक एग्ज़ाम देंगे और सी बी टी टू आपका क्लियर हो जाएगा। आप जितने नंबर्स अधिक लाएंगे तो आप उतने मतलब सी बी टी टू के लेवल्स को पार करेंगे और उतने ज़्यादा सी बी टी टू आपको देने होंगे। और जितना ज़्यादा आप सी बी टी टू देंगे आपके सक्सेस होने के चांसेस उतने ही ज़्यादा हैं। ठीक है, तो इसके लिए आपको मेहनत करते रहना है, अपने लेवल को देखते रहना है कि हम कहाँ तक सेट प्रैक्टिस करते हैं तो कहाँ तक मार्क्स ला पा रहे हैं, जिससे आप अपने आप में कोई कमी हो तो उसको सुधार भी सकते हैं। और NTPC का रिजल्ट है दोस्तों वो 15 को आ जाएगा शाम शाम तक। ऐसे कहा जाता है कि रेलवे जो है वो नोटिस निकालता है कि हम 10 बजे दिन में देते हैं, तो 5 बजे शाम या फिर रात रात तक आपका रिजल्ट आ जाएगा और साथ साथ स्कोर कार्ड भी जारी कर दिया जाएगा और कट ऑफ भी बता दिया जाएगा कि आपका कट ऑफ क्या आया है। तो 14 से 18 के बीच में आपका जो CBT 2 होने वाला है, ये 5 दिन का जो समय है, इसी में आपके पाँचों लेवल के एग्ज़ाम हो जाएंगे। अब ये एग्ज़ाम किस तरह से कंडक्ट करवाता है ये रेलवे के जिम्मे में है। हो सकता है कि ये इस डेट को थोड़ा सा एक्सटेंड किया जाए, तो इसके लिए रेलवे जो है फुल शेड्यूल्ड जारी करेगा। और आपको दिखा दूं मैं कि आपके वैकेंसी में किसी तरह की कोई कमी नहीं आई है। ये 35,208 जो सीटें हैं ये जनरल क्लास के जो बच्चे हैं, मतलब जनरल कहने का मतलब एक्स सर्विसमैन छोड़ के जो बच्चे हैं उनका सीट यथावत रखा गया है। और आपको ये दिखा दूं कि जो सीट बढ़ा था ये कोलकाता मेट्रो में, उस सीट को इंक्लूड करके और जो यहाँ पे, अ, मतलब जो आर आर बी इलाहाबाद में जो अपडेट किया गया था, चूँकि इसमें जो हमारा बनारस डी एल डब्ल्यू जो था उसके कुछ सीटों को हटाया गया था, तो सारा अपडेट करने के बाद आपके टोटल सीट जो हो रहे हैं वो 35,208 हो रहे हैं। तो ये आपकी सीटें जो हैं यथावत हैं, इसमें कोई कम या ज़्यादा नहीं हुआ है। तो आप लोग 14 से 18 जो फरवरी को CBT 2 exam होना है, इसके लिए आप एकदम तैयार रहें। और एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगी इसके लिए मैं कुछ ही घंटों में एक वीडियो जारी करूंगा, क्योंकि मैं बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स और बहुत सारे जो साइट्स हैं उनको देख रहा हूं, साथ-साथ बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स, बहुत सारे टीचर्स को देख रहा हूं। उन सबका मैं जब मतलब एनालाइज कर लूँगा डाटा तो आपके सामने एक कट ऑफ लाऊंगा और हो सकता है कि उसके आसपास ही आपका कट ऑफ जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।